हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं go plant a tree poem English class 6। तो इस पोएम में हम लोग पढ़ने वाले हैं जो कवि हैं, ठीक है, वो कह रहे हैं the poem urges the reader to appreciate the beauty of trees. जो कवि हैं वह ट्री के जो ब्यूटीज़ हैं, ठीक है, यानी जो पेड़ पौधे हैं उनके जो ब्यूटीज़ होते हैं, ब्यूटी मीन्स जब पेड़ पौधे जो होते हैं देखने में कितने खूबसूरत लगते हैं, ठीक है, उनके बारे में वो जो कवि है वो क्या कर रहे हैं, अप्रिसिएट कर रहे हैं, मीन्स उसकी बड़ाई कर रहे हैं, ठीक है। And talked about the joy of planting one, और जो प्लांटिंग करने में अगर आप कोई पौधे या कुछ प्लांटिंग कर रहे हैं, ठीक है, या प्लांटिंग करने में पौधे कितने अच्छे लगते हैं या उसका क्या जॉय होता है उसके बारे में भी वो कवि बता रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं। कह रहे हैं God what a joy it is to plant a tree. जो कवि है वो कह रहे हैं कि कितना अच्छा लगता है अगर हम ट्री को प्लांट कर रहे हैं, यानी कहीं पे पेड़ को, यानी जो पौधा होता है उसको ग्रो कर रहे हैं। And from the shallow earth to watch it rise. अगर हम लोग ऊपर से देखते हैं, सैलो का मतलब होता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, an unhealthy yellow और पेल ब्राउन कलर, यानी जब हम लोग ऊपर से ब्राउन कलर का जितने भी पेड़ पौधे होते हैं, जंगल होते हैं, देखते हैं तो वो काफ़ी सुंदर दिखते हैं, ठीक है। Lifting its emerald branches to the sky. Emerald का मतलब होता है द कलर ग्रीन, यानी जो पेड़ के जो कलर होते हैं, जो उनके ब्रांचेस होते हैं, उसमें कुछ पौधे होते हैं जो ग्रीन कलर के होते हैं, वो कितने खूबसूरत लगते हैं टू द स्काईज, यानी ऊपर बादलों तक पहुंचे हुए रहते हैं। In a silent adorations and to see. Adoration का मतलब होता है लव एंड रिस्पेक्ट वासिफ, यानी जो पेड़ पौधे होते हैं एक तरह से क्या होते हैं, काफ़ी लव एंड रिस्पेक्ट से खड़े रहते हैं, उनको देखने में काफ़ी अच्छा भी लगता है। It is strength and glory waxing which is spring. Waxing का मतलब होता है शान से खड़े रहना, ठीक है, ठीक है, वैक्सिंग। तो मैं मीनिंग भी दिखा देता हूँ वैक्सिंग का मतलब क्या होता है। वैक्सिंग का मतलब होता है बिकमिंग स्ट्रॉन्गर एंड लार्जर। जो स्प्रिंग का मौसम होता है, मतलब बसंत ऋतु जब आता है तो जो पेड़ पौधे होते हैं क्या होते हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग और बड़े-बड़े हो जाते हैं। Yes it is a goodly and gladsome things to plant a tree, यानी काफ़ी अच्छा लगता है पेड़ को प्लांट करने में, ट्री को प्लांट करने में, ठीक है। ग्लैडसम का मतलब होता है Old uses having a cheerful disposition, ठीक है, यानी खुशी खुशी पेड़ पौधे को लगाना कितना अच्छा लगता है। अब इसके बाद से कह रहे हैं nature has many marvels but a tree, यानी नेचर के पास ढेर सारे आश्चर्यजनक चीज़ें हैं, लेकिन उसमें से एक ट्री भी, पेड़ भी है। Seems more than marvellous it's divine, यानी जो पेड़ होते हैं, ठीक है, वो क्या दिखता है, काफ़ी आश्चर्यजनक या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिखता है, ठीक है। So generous, so tender, so benign, ठीक है, not garrulous like the river and the yet free, यानी क्या होता है, जो पेड़ पौधे होते हैं काफ़ी शांत स्वभाव से रहते हैं और नॉट गर्लस, गर्लस का मतलब होता है मेक नॉइज, जो हल्ला गुल्ला करते हैं, नॉइज बनाते हैं। जो पेड़, मतलब ये जो पेड़ पौधे होते हैं नदियों की तरह वो नॉइज नहीं करते हैं। एंड एट फ्री, और जब हवाएं चलती हैं तब भी क्या होता है, उनके तरह भी नॉइज नहीं करते हैं। In a pleasant converse with the winds and birds, ये जो पेड़ पौधे होते हैं किससे कम्युनिकेट करते हैं, छोटे छोटे चिड़ियों से और हवाओं से, ठीक है। Unprivileged beyond explaining words to a plant, plant tree, या मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूँ कितना अच्छा लगता है या कितना प्यारा लगता है जब हम लोग ट्री को या क्या करते हैं, प्लांट करते हैं, ठीक है। Rocks are majestic but unlike a tree, rocks क्या है, मजेस्टिक मतलब काफ़ी ब्यूटीफुल होता है, लेकिन पेड़ से ब्यूटीफुल नहीं होता है, ठीक है। They stand aloof and silent in the roar, जो पेड़ होते हैं वो क्या होते हैं, सीधे खड़े रहते हैं साइलेंट में और वो दहाड़ते हैं, ठीक है। दहाड़ने का मतलब जो हवा चलती है क्या होता है, इधर उधर मूव करता है। Of ocean billows breaking on the shore, ऐसा लगता है कि जो ओशियन बिलोज, बिलो का मतलब होता है वेव, ठीक है, जो वेव होते हैं वो क्या हो रहा है, ऐसा लगता है कि समुद्र में वेव चल रहा है, ठीक है। There sound the voice of a turmoil but a tree, यानी क्या होता है, जो साउंड होता है, ठीक है, ट्री के मूव करने के या जब हवा चलते हैं तो वो काफ़ी प्यारा लगता है। Speaker ever of companionship and rest, या all right righteous act, this is the best to plant a tree, यानी जो कवि है वो कह रहे हैं कि ये सबसे अच्छा कंपेनियनशिप है रेस्ट करने के लिए, ठीक है। यानी कभी क्या होता है, आप भी पेड़ के नीचे कभी रेस्ट करते होंगे तो ये क्या है, काफ़ी अच्छा हम लोगों की साथी है अगर हम उसके नीचे पेड़ के नीचे रेस्ट करते हैं। This is the best to plant a tree, यानी ट्री की प्लांटिंग करना, ठीक है, ये सबसे अच्छा काम है, ठीक है, क्योंकि जो ट्री है वही नेचर को खूबसूरत बनाए रखती है, ठीक है।
लास्ट स्टेंजा यहाँ पर है, there is an oak tree, oh how I love that tree. यानी जो कवि वो कह रहे हैं कि एक ओक ट्री भी होता है, वो कितना प्यारा होता है, मैं काफ़ी प्यार करता हूँ ओक ट्री से। Which has been thriving for a hundred year, जो ओक ट्री होती है वो हंड्रेड ईयर तक भी क्या होते हैं, खड़े रहते हैं। Each day I send my blessing through the spear, मैं हमेशा प्रार्थना करता हूँ, ठीक है, या सेंड करता हूँ ब्लेसिंग को थ्रू, ठीक है, कि जो पेड़ पौधे हैं वो हमेशा रहें। To one who gave this triple boon to me of growing beauty, singing birds and shade. हम लोग क्या करते हैं, एक तरह से पेड़ पौधे अगर हम लगाते हैं तो इससे क्या होता है, हम लोग क्या कर रहे हैं, ब्यूटी ग्रो कर रहे हैं। किसका, नेचर का, नेचर का ब्यूटी ग्रो कर रहे हैं, जिससे कि जो चिड़िया है उस पेड़ पर बैठकर गाना गाती हैं, ठीक है, और हमें छांव भी मिलता है, ठीक है। Dost thou win laurels that shall never fade, यानी इस तरह की जो चीज़ें हैं हमें छांव मिलती है, शांति मिलती है, पीस मिलती है, तो इस तरह की जो चीज़ें हम इससे कभी भी बोर नहीं होते हैं, ऐसा कभी कह रहे हैं। ओके, तो बेसिकली इस पोएम में बताया गया है कि जो पेड़ हैं या पौधे होते हैं वो कितने इंपॉर्टेंट हैं नेचर के लिए और हमें किस तरह के ये फैसिलिटी प्रोवाइड कराते हैं। अगर हम थके हुए रहते हैं तो हम पेड़ के नीचे बैठते हैं, हमें छाँव मिलता है। जो चिड़िया होती हैं अपना घोंसला बनाती हैं पेड़ों पर, गाना गाती हैं, ठीक है, यानी या जो पेड़ होते हैं वो देखने में काफ़ी खूबसूरत भी लगते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वह इस पोएम में बताया गया है। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you so much.